तो पूछा है कि भाई एक तो ए सेट है, एक क्या है बी सेट है, दोनों को राइट डाउन करते हैं, सॉल्यूशन देखते हैं भाई इसका। सॉल्यूशन में देखिएगा कि ए तो two four two four six eight और यहाँ से बी क्या है सिक्स है, एट है, टेन है और ट्वेल्व है। यहाँ से अब यूनियन का हमने क्या पढ़ा था भाई, पहले तो इसमें देख लो कि भाई रिपीटेड एलिमेंट कौन कौन से भाई, ये ये पहचान लो बस, उनको तो एक ही टाइम लेंगे, only repeated element take only one time, ठीक है। तो वो अपने पास डेफिनेशन में था, और तो इसके अकॉर्डिंग अपने पास देखिएगा कि यूनियन जो की क्या हो, दोनों में हो, ठीक है, all elements from A set and B set. तो यहाँ से all the element of A set, यहाँ से फोर और सिक्स और एट, अब सिक्स और एट तो इसमें भी है भाई, और ये ट्वेल्व है यहाँ से ये, तो ये ख़त्म है यहाँ पे ए यूनियन बी। अब इसको देखिएगा कि थोड़ा Venn डायग्राम की फॉर्म में देखना चाहो तो भी देख सकते हो, ठीक है। मैंने यहाँ पे इसको रिप्रेजेंट करना बताया आपको, देखिएगा कि ए यूनियन बी की फॉर्म में इसको रिप्रेजेंट कर सकते हैं इस प्रकार से। और यहाँ से देखिएगा कि हम इसका कैसे लिखते हैं यूनियन, तो यहाँ पे रेक्टेंगल देखिएगा, ये, ठीक है। अब देखिएगा कि इसके अंदर देखिएगा कॉमन एलिमेंट्स तो कौन कौन से भाई, सिक्स और एट कॉमन एलिमेंट आए, और टू और फोर हैं जो कि ए सेट के एलिमेंट है, और बी सेट के एलिमेंट कौन कौन से भाई, टेन और ट्वेल्व, तो ये आ गए टेन और ट्वेल्व। तो इसका जो यूनियन आएगा, इन इसका जो ये ये कौन सा है, ए यूनियन बी। अब ए यूनियन बी कौन से आएंगे, जिसमें टू फोर और कौन सा आएगा सिक्स एट, और ये क्या आएगा टेन और ट्वेल्व। डायग्राम से भी आप देख सकते हैं जो कि दोनों में हो वो सारे एलिमेंट हमें लेने हैं। तो यहाँ से ये टोटल जो रिप्रेजेंटेशन है ना वो है ए यूनियन बी का।